अभी हमारे पास हुआई का HG8141 B5 model नंबर का क्या है router modem इसमें क्या है router और modem दोनों inbuilt है उसके बाद हम देखते हैं कि इसका wifi password कैसे change कर सकते हैं और इसके साथ साथ हम modem को यह बारे में भी थोड़ा आपको बताएंगे सबसे पहले आपको URL में type करना पड़ेगा 192.168.1 1.1 ऐसी login करने के बाद आपको एकाउंट में admin और password में admin डानने के बाद आपको login करना पड़ेगा आप login हो गए आपको बहुत सारे information मिल जाएगा और उसके साथ आपको वाई-फाई का password चेंज करने के लिए आपको जाना पड़ेगा किसमें करना पड़ेगा WLAN में उससे प क्या है हमारा इसमें लिंक नहीं है इसका fiber कहीं पर ब्रेक हो रहा है अगर यह पॉंड लाइट चलेगा तो इससे मालूम क्या चलेगा फाइबर के साथ है हमारा link है उसके साथ आप देखिए टेलीफॉन का एक LED है उसके बाद यह डबलू लैन क्या इंडिकेट कर रहा है व दूसरे राउटर में आप इसके डाटा को ट्रांसफर कर सकते हैं यह टेलीफोन है यूएस्बी के यूएस्बी पोर्ट है यह जनरली बहुत सारे मॉटम में नहीं दिया रहा था लेकिन इसमें दिया है इससे आप अपने एक सीम डालके भी इसको वाइफा राउटर का 123 तो आप पो इंटर करेंगे तो मोडम के अंदर इंटर हो जाएंगे अब देख लिए जैक फिर से यह यह देख लिए यह लोट से हें इसमें अब हमाते हैं वाइट्प पासवर्ड के लिए किसमें जाना है हमें सबसे पहले किस दो यह रेलेटर नर्ग इससे जितने क्ति अप इस में चाहिं तो है सब इसे को क्या करना है इसमें हैसे साइट क्या कर रिखिए हवास NGO करेंग यहां कि पासवर्ड देदेना है जैसे अभी हमने पासवर्ड पर देदी है 1 2 3 4 5 उसके बाद आपको क्या कर देना है अप्लाई करते ही आपका पासवर्ड चेंज हो जाएगा जैने इस मौड़ाम है तो पासवर्ड थै अब यहां पर दीदा यहां पर किखा है 2.4 G basic network 2.4 G basic network है तो यहां पर भी आप इसका password चैन करना चाहते हैं उसको click किजिएगा और अटा के अपने अनुसरा password देढ़ीजिए उसके बाद आप क्या कीजिए यहां पर आप पासवर्ट दे दिया उसके बाद जैसी आप इसको करेंगे अप्लाई करने के बाद आपका पासवर्ट चेंज हो जाएगा अब मैं बताता हूं 2.4G और 5G बेसिक नेटवर्क दो क्यों बनाये जाए अगर आप रूम में ही यूज करना चाहते हैं तो आप 5G ब मोबाइल में योज केजे को कि उसका नियर में स्पीड काफी अच्छा रहता है लेकिन क्या रहता है स्पीड का डिस्ट्रिब्यूशन भी थोड़ा हो जाता है इस तरह आप क्या करेंगे इसका वाइफाई पासवर्ट और वाइफाई नैम को चेंज करना भी सीख लिए रिप्या करके आप पूछे लेजिएगा ओके ठैंक यूँ